अपके हर्याना की सभी वीडियोज पाई सिरफ एक क्लिक पर चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकन जरूर दबाएं लाके जो है अगर इंडियान नेशनल लोगदल का ग्रैक शेतर है और इंडियान लोगदल का सिक्का चला करता था लेकिन भारते जनता पार्टी को जो विजय मिली है उस पर क्या कुछ कहते हैं और आने वाले विदान सभा चुनाओ में उनकी किस तरह से क्या कुछ रेक शेतर है, चोदरी देविलाल जनना एक जिनको बोला जाता है, उनकी जनमस्तली सिर्सा है, चोदरी ओमपरकस चोटाला जी की जनमस्तली सिर्सा है, क्या कारण रहे कि इंडियन नैशनल लोगदल मातर नबे से बानवे हजार वोटों में सिमट गई? देखिए, आपने स्वाल बड़ाच्छा पुच्छा है, मैं इसका जवाब दे दूँ, ये जो इलेक्शन था ना, ये मुद्धी वर्सी जराहुजी का इलेक्शन हो गया, जिसमें मुद्धी साब को लोगों ने वोट देने थे, उसके बाद में लोगों ने छेतरी अदलों क को ये समझा कि इनकी केंदर में भूमिका नहीं होती है, तो लोगों ने फिर वो डारेक्ट है, उदर रस्ता कर लिया, भी हमने दो उनको पी-म के कंडिडेट नजर आए, एक मुद्धी साब, एक राहुल गांदी, तो उन्हों ने राहुल गांदी को सजा दे दी, साथ में हम भी इसलब पेटे में आगे, मारी पार्टियां भी आगे, सजा तो उनको मिली जी, एक साथ में बूत होगी हम भी होगे, ये बहुत बड़ी गलत फेमी में है, वो इलेक्शन अलग था, ये जो स्टेट का इलेक्शन है, वो अलग होगा, गई बात आपने गड़ का है, य ये गड़ कब होते थे, ये राजा मराजवान के टायम के गड़ होते थे, अब परजातंत्री के कड़ आप इसुमें राजा पैदा नहीं होते, पहले तो विरासथ चलती रहती थी ये आज राजा है गड़ में तिलक कर दिया, गड़ किसी का नहीं है, गड़ भीचिकार होता है लोगों को पूरों की पॉसंद होती है हमने किसको जिताने KIS को रुणघंता फेंशला करती और जूंता ही आने वाले विदानसभा में बहुत अच्छा पस्था फेंशला करेंगी यह मुजे पूरी हमीद है फिल्कुर हम लोग वबर के आएंगे अगर मैं विदान सुभा चुनाओं की बात करूं तो तैयारी किस तरह से चल रही है क्या गाउं गाउं जाकर के शहर शहर जाकर के डोर टोर जाकर के किस तरह के तैयारी है हमने आम पॉब्लिक से आम मताता से जुड़ना है वो हमारा भियान जारी है पॉलिक से जाएंगे पॉलिक के पास जाएंगे और पॉलिक हमें बुला भी रही है तो बिलकुल जो पार्टी का प्रोग्राम है या नीजी तोर पर हमारे जो सम्फरक है वो हमारे जारी है और ज़ल्दी इसकी गोशना हो जाएगी सबी लोग अब आएंगे लोगों के पास हम तो पहले मिले जुनने वाले लोगों में इसे थे कभी गर बैठने वाले लोगों में नहीं थे चलो जां कहीं भी यह मारे गलती है उसको सोधा रहेंगे सर अगर मैं बात करूँ तो इनलो NLO से अलग हुई JGP तो क्या आपको लगता है कि NLO से JGP अलग होने का विदान सबाचोनाओं पर भी कुछ ने कुछ असर पड़े हैं नी नी मेरा माना नहीं है यह तो यह लोगों का बाना है जजपा फजपा कोई चीज नहीं है यह तो यह बनती रहती है बड़ा दर्खत रता है उसकी टेने थोड़ी सी तेज अंदी चलती है तो टेने टूट जाती है तो बहुत को छोटी मोटी टेनी टूटी वो जल्दी सूख के जड़ जड़ गी जजपा जजपा की के बात ही ना करो आप हमारे उस में मैटर में नहीं है यह कहीं भी दवाली के अगर मैं बात करूँ दवाली विदान सबाकी तो इस बार जो परत्यासी वो परिवार से होगा या कोई बाहरी होगा क्या कुछ क्योंकि एक Safgglrist चल रही है के परिवार से देख्ये मैं आएननली का बता सकता हूं मुझे दूसरी परटियों कोई प्रटानी कौन क्या लट रहर एक नहीं लट रहर आ है अगर परटी का एस लाकर वो मेरे विसास करे या किसी और पर बिसास है तो पार्टी ने फैंसला करना होता है पार्टी जो फैंसला लेगी तीक ही लेगी अच्छा ही लेगी हाइकमांड लेगा फैंसला अभ है मेरे आत पेंस python लेने बाइए यथा यह सुनेना चोटाला जी जो कि अभी अभी उनको एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी देए है पार्टीने पार्टी ने उनको एक माहीलाबिंग में पीने वरी देनी है तो उनको da faze पारटीं फैंसला करती है तो ठीक है लड़ लेगी उसमें क्या है अब फैंसला लेना या नहीं लेना टिगेट देनी या नहीं देनी उत पार्टी का फैंसला होगा यह मारा कोई व्यक्ति या नीजी फैंसला नहीं होगा एक चर्चा और चल रही है कि इस बार बीजेपी सरकार के खिलाफ एक महा गठबंदन किया जाएगा जो बाकी जो खेतरी अदल हैं वो सारे एकठा होकर कि बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे तो इन एलो का भी बुपेंदर सिंग हुड़ा जी के साथ चर्चा चल रही है कि संबंद बताए जा रहे हैं कि मिलने वाले हैं हो सकता है गठबंदन हो जाए वो इदर आ जाए तो क्या देखो राजनिती एक संबावना का खेल है कुछ भी संबंद हो सकता है इसमें जब बीएस पी और समाजबादी पारटी कठी हो सकती है जो कभी एक दूसरे के किसी को देखना तक पसंद नहीं करते थे वो एक स्टेज़ पर आगे ना तो यह तो राजनिती क्संबावना क्वेल है अगे देखो क्या होता है तेल देखो तेल की दार को देखो आपने एक इंटर्विव में कहा था कि आप कोशिश कर रहे हैं कि परिवार को एक कर लिया जाए चोधरियाबे सिंग्ञ चोटाला जी और आजया सिंग्छ चोटाला सब कुछ हुआ, जब उन्होंने मन भी बना लिया तोड़ने का, तो उसमें मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने तो बल्की कहा कि भी आप अलग मत हुए, आप साथ रहिए, और आज वर्करों का मसला है, आप वर्करों के साथ विश्वास कात करने वाले ना बनो, आप लंबे चलो, अर्याना की जनता को बड़ी भारी उमीद आप से, अब वो उन्होंने मनी अलग बना लिया तो उस चीज का, मेरे पास कोई लाज नी था, मैंने तो कोशिश करना मेरा काम था, मैंने कोशिश करी खूँ, लेकिन उसमें सफलता नहीं मिली, उसमें तो दोसी हो नहीं, मुख्या मंतरी तब बनता है, जब आपके बास 46 अमेले हो, पहले वो तो लाओ, उसके बाद में कोई मुख्या मंतरी की बात होती है, वो तुझे किसी पार्क्री में देख रहा जब तक वो मतनी होगा तो आप कैसे मुख्या मंतरी बनोगे, फिर अमेले डिसाइड करते हैं तो उन्होंने जल्दबाजी में और राजनिती के कच्चे की लाड़ी थे, जल्दबाजी में पैसला लिया है, तो मैं उनकी बात से सहमत नहीं हो, वो बात कर रहे हैं, हवा में ज़्यादा है, जमीन पर कम है उनकी बात हैं। और उसमें राहूल गंदी को लोगों ने सबग सिखाने का फैसला लिया था, और उसमें साथ की साथ जो ख्षेतरिय पार्टियां थी, वो भी पी सी गई, लेकिन आने वाले विदान सब़ चुनाओं में ऐसा बिलकुल नहीं होगा, और आने वाले विदान सब़ चुनाओं से विजे हासिल करेगी और अपनी सरकार बनाएगी, अगर मैं डवाली विदान सबाग शेतर की बात करूँ तो रवी चुटाला का साथ तोर पर कहना है कि चुनाओं इलेक्शन लड़ने को लेकर कि जो भी पार्टी तैय करेगी, पार्टी का जो नेतरितव है, उसी के चुनाओं मैदान में उतारती हैं तो ये पूरे तन्मंधन से उस कंडिडेट का समर्थन करेंगे और डवाली से इंडियन नाशनल लोगदल पार्टी का विधायक बना करके भेजेंगे, खैर आने वाला वक्त बताएगा कि आखिर पार्टियां कौन-कौन से पार्टें किस किस कंडिडेट को यहां से उतारती हैं लेकिन आने वाले विधान सबा चुनाओं के लिए इंडियन नाशनल लोगदल पार्टी की और से रवी चुटाला ने अपनी कमर कस्नी शुरू कर दी है कैमरा सायोगी मुकेश बैनिवाल के साथ रमेश जाखर के हर्याना